नमस्ते, मैं हूं doctor Gaurav Agarwal from Narayana multi speciality hospital, Jessore road. मैं एक Interventional Cardiologist हूं और मैं आज आपके बात आपसे बात करूंगा कि जो Heart की कॉमन बीमारी है कोरोनरी आर्टरी डिजीज, यानी कि Heart में ब्लॉकेज होना, उसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है और उसके लिए कॉमन Risk factors क्या हैं। तो सबसे पहला रिस्क फैक्टर है हमारा एज, जिसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे जैसे हमारा उम्र बढ़ रहा है, एज बढ़ रही है, तब हमें regularly, चाहे हमें कुछ सिम्टम हो चाहे नहीं हो, मेल्स में पर्टिकुलरली 40 वर्षों के बाद और फीमेल्स में मीनोपॉज अटेंड होने के बाद हमें regularly एक साल या दो साल में अपने Cardiologist से कंसल्ट करना चाहिए और regularly खून की जांच और एक ईसीजी एटलीस्ट कराना चाहिए। कुछ स्पेशल केसेस में अगर जरूरत पड़ने पे हमें टीएमटी और एकोकार्डियोग्राफी भी कराने की जरूरत पड़ सकती है। अब आते हैं कि इसे प्रिवेंट कैसे करना है और इसके Risk factors क्या हैं। तो सबसे कॉमन रिस्क फैक्टर है हमारा smoking. तो हमें smoking बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हमारे कॉमन रूरल एरियाज में कॉमन है बीड़ी smoking and then urban population में कॉमन है सिगरेट smoking. किसी भी form of smoking including hookah smoking is very harmful. आज के दिन E-cigarettes का चलन है जो कि स्मोकर्स को रिहेबिलिटेट करने के लिए यूज किया जाता है, वो भी हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि वो भी डिफरेंट तरह की स्टडीज में कुछ हद तक हार्मफुल पाया गया है। नेक्स्ट आते हैं diabetes एंड hypertension, जो कि कॉमन बीमारी है। आज के दिन हमारे देश में ऑलमोस्ट 40 टू 50% लोगों को बढ़ती उम्र के साथ diabetes hypertension है। तो हमेशा आपको अपनी बीपी और शुगर की दवाई अच्छे से लेनी चाहिए, regularly लेनी चाहिए और जो टारगेट्स हैं उनको मेंटेन करना चाहिए बीपी और शुगर के लिए। नमक कम लेना है, fruits एंड vegetables ज्यादा खाना है। नेक्स्ट आता है डिसलिपिडीमिया, यानी कि Cholesterol, बैड Cholesterol ज्यादा होना। तो इसके लिए हमें ध्यान रखना है कि हम oily और फैटी फूड्स ना खाएं, जितना हो सके हम बाहर का खाना कम खाएं, junk food कम खाएं, घर का बना हुआ कम तेल घी मसाला वाला खाना खाएं और जो नॉन वेज पसंद करते हैं चिकन आप हफ्ते में एक बार ले, मटन प्रेफरेबली अवॉइड करें या फिर ओकेजनली ले। और जो फिश लेते हैं, फिश आप ले सकते हैं, फिश आपके डाइट के लिए हेल्दी है, प्रोवाइडेड कि आप उसमें तेल घी कम यूज करें। आज के लिए बस इतना ही, thank you.